दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो पेंट पे होने वाला है कि हम पेंट की क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, एस्टिमेशन कैसे करते हैं कि आपको Paint karane में टोटल खर्चा कितना आएगा। हम बात करें प्राइमर की, पेंट की, लेबर की या मटेरियल जो भी हम लगाने वाले हैं उस पर टोटल खर्चा हमारा कितना होगा वो हम इजीली निकाल सकते हैं इस वीडियो के बाद में। मैं आपको कंप्लीट पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इजीली काउंट कर लोगे कि आपको पुट्टी कितनी लगेगी, प्राइमर कितना लगेगा, पेंट कितना लगेगा, लेबर कितनी लगेगी और टोटल खर्चा कितना होगा, वो सब इस वीडियो को देखने के बाद आप निकाल लोगे। एक हज़ार स्क्वायर फीट का घर है जो सामने आप देख रहे हो, इसका ही मैं एक एग्जाम्पल लूंगा, इसी का एरिया सब हम बताऊंगा मैं कि आप कैसे निकाल सकते हो। एक वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ, फिर से मैं वीडियो डाल रहा हूँ, इसको कंप्लीट देखना, आप ईजिली इसमें से काफी चीजें सीखने वाले हो। देखो, अगर आप चाहते हो कि डेली आपको ऐसी वीडियो मिले उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लेना। यही टॉपिक आपको हमारी website civil site visit dot com पे मिल जाएंगे। आज का टॉपिक हमारा क्या है, Paint Quantity Estimation. चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये हजार स्क्वायर फीट का घर जो आपने अभी सामने देखा, जो मैं पहले दिखा चुका हूं आपको, वो एक हजार स्क्वायर फीट का है। तो इसमें कुछ हम थंब रूल पे चलेंगे, कुछ आपको क्वांटिटी में बताऊंगा क्योंकि जो हमने काम करवाया उसी की एग्जाम्पल हम लेंगे। तो जो हजार स्क्वायर फीट का घर आपने देखा, तो उसकी जो सीलिंग होगी, ऊपर जो रूफ रहता है, उसका लमसम भी हजार स्क्वायर फीट बनता है अप्रोक्स। हम अप्रोक्स वैल्यू निकालनी है क्योंकि जो भी मैं आपको कैलकुलेशन दिखाऊंगा उसमें चार से पांच हजार रुपये का फर्क पड़ेगा, ज्यादा फर्क उसमें नहीं पड़ने वाला है। ये हो गई सीलिंग, हजार स्क्वायर फीट होगी उसकी। वॉल क्या होता है, आपकी अगर वॉल होगी आपको हमेशा क्या करना है, तीन थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है तो आपका वॉल का एरिया निकल आएगा। अगर आपकी मतलब दस फुट या ग्यारह फुट अगर हाइट है तो ये थ्री से या मल्टीप्लाई करो, कोई दिक्कत नहीं, एक थंब रूल कहता है ये। तो हजार प्लस तीन हजार कितना हो गया, टोटल हमारा हो गया चार हजार स्क्वायर फीट एरिया हो गया अगर हजार स्क्वायर फीट का घर है। क्लियर? ऐसे ही आपको निकालना है। फिर आपको क्या करना है, दो चीजें मैं आपको बताऊंगा। अगर हम पुट्टी की बात करें, पुट्टी आपको मार्केट में लक्ष्मी, जेके लक्ष्मी या जेके पुट्टी काफी आती हैं। तो पुट्टी आपको एवरेज में पकड़ के चलूं तेईस रुपए केजी आपको पुट्टी मिल जाती है मार्केट में। कितना? तेईस रुपए केजी। प्राइमर की बात करूं तो एक सौ बीस रुपए पर केजी या लीटर बोल लो, आपको अच्छा प्राइमर आपको मिल जाता है एक सौ बीस। सौ वाला भी आता है लेकिन एक सौ बीस तक आपको अच्छा क्वालिटी का मिल जाएगा। और पेंट की हम बात करें तो ऐसे डेढ़ सौ से स्टार्ट हो जाता है काम, लेकिन दो सौ का आपको अच्छा पेंट मिल जाएगा। एशियन का बात करें हम या बर्गर की बात करें, का-, काफी कंपनीज हैं आपको मार्केट में मिल जाएंगी, उन पे मैं वीडियो डाल चुका हूँ कौन सी कंपनी अच्छी है। फिर हम लेबर की बात करें तो लेबर हर जगह अलग है, लेकिन चार से छह रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जो लेबर लेती है Paint करने का, उसमें दो पुट्टी कोट होता है, प्राइमर और पेंट की बात होती है। अभी बात करें हम इसके थंब रूल की। पुट्टी जो होती है एक केजी दस से बारह स्क्वायर फीट में हो जाती है। कितनी? दस से बारह स्क्वायर फीट में। मैं थंब रूल डाल, डाल चुका हूं, दो कोट उसमें हम मारते हैं।
और वैसे ही हम बात करें प्राइमर की, तो आपका एक केजी एक सौ से एक सौ तीस स्क्वायर फीट में आपका प्राइमर लग जाता है। फिर हम पेंट की बात करें तो एक केजी सौ से एक सौ दस स्क्वायर फीट में पेंट भी आपका लग जाता है। फिर हम लेबर हो गया हमारा, ये हो गया क्लियर। अभी हम बात करते हैं कि आपको निकालना कैसे है। तो जो पुट्टी है वो हमारी कितनी लगेगी, कैसे निकालेंगे। देखो टोटल जो एरिया होगा हमारा, हमारा आया है हजार सीलिंग का और वॉल का हो गया तीन हजार, टोटल होगा चार हजार। तो चार हजार एक स्क्वायर फीट में कितना लगता है, दस से बारह, तो दस ले लेते हैं हम, दस, तो वो हो गया हमारा चार सौ केजी हमें पुट्टी लगेगी। और पुट्टी करवा लेनी है, अच्छे स्मूथ सरफेस हो जाता है और दिखती भी अच्छी है, अट्रैक्शन अच्छी होती है। तो चार सौ केजी हमारी पुट्टी लगेगी। तो मार्केट रेट जो मैं एवरेज पकड़ के चला हूं वो तेईस रुपए केजी है। तो चार सौ इंटू तेईस हो गया हमारा नौ हजार दो सौ रुपए का हमारा सिर्फ कितना क्या लग जाएगा, पुट्टी हमारी हजार स्क्वायर फीट के घर में लगेगी। फिर मैं बात करता हूं प्राइमर की, तो टोटल एरिया कितना है हमारा चार हजार स्क्वायर फीट और हमारा एक के जी एक लीटर किसमें लग जाता है, एक सौ से एक सौ तीस में, हम बीच की वैल्यू पकड़ लेता हूं एक सौ बीस, तो एक सौ बीस कर दिया, डिवाइड किया इसको, तो हमारा आया तैतीस पॉइंट थ्री लीटर हमारा लगने वाला है। और एक की प्राइस कितनी है एक के जी की, एक लीटर की एक सौ बीस, तो हमारा कितना हो गया अप्रॉक्स कोई चार हजार रुपया हमारा किसमें प्राइमर का खर्चा आने वाला है। ठीक है, दोनों खर्चे पकड़ पकड़ लिए। फिर पेंट की बात करता हूँ। पेंट हमारा टोटल कितना एरिया है, चार हजार स्क्वायर फीट, तो एक केजी में कितना सौ से एक सौ दस स्क्वायर फीट हमारा एरिया हो जाता है। तो चार हजार डिवाइड बाय हम सौ कर लेते हैं, तो हमारा चालीस लीटर या चालीस केजी हमारा पेंट लगेगा। और एक ही रेट में पकड़ के चल रहा हूँ, दो सौ रुपया रेट चल रहा है, दो अच्छा पेंट कोई एशियन का या किसी का भी, तो हमारा आठ हजार रुपये का पेंट लग जाएगा। क्लियर। फिर आती है लेबर की बात। लेबर काफी ज्यादा लगती है, मेन खर्चा ही लेबर का होता है काम करवाने में। तो वो हो गया हमारा चार हजार टोटल स्क्वायर फीट एरिया है, पांच चार से छह रुपए चल रहा है, तो बीच का हम पकड़ लेते हैं पांच रुपए रेट पकड़ लेते हैं, तो हमारा बीस हजार रुपया लेबर खर्चा आ जाएगा हजार स्क्वायर फीट के घर में। ये हो गया बानवे सौ पुट्टी का, प्राइमर का चार हजार, पेंट का आठ हजार और लेबर का इतना। तो इसको हम क्या कर देंगे, टोटल करेंगे तो इकतालीस हजार दो सौ रुपया हमारा हजार स्क्वायर फीट के घर को पेंट करने में खर्चा आ जाता है। तो ये निकल गया। और इसमें जो आप एक्चुअल कॉस्ट आपकी जब लगेगी या निकालोगे तो जहां तो चार पांच हजार रुपया कम ज्यादा इसमें हो सकता है। बाकी आप इजिली वैल्यूज निकाल सकते हो कि आपको प्राइमर कितना चाहिए, पुट्टी कितनी, लेबर कितनी, ये इजिली इस वीडियो के बाद आप देख के निकाल सकते हो। आई होप आपको समझ आ गया होगा। ये चीजें आपको पकड़ के रखनी है, मटेरियल, प्राइमर, पेंट, लेबर और ये और ये अगर आपको पता होंगी तो आप इजिली निकालोगे कोई भी घर आपका जैसा भी, तो आपको पता चल गया आपकी क्वांटिटी कितनी आने वाली है। थैंक यू गाइज, ये था छोटा सा टॉपिक, आई होप आपको समझ आया होगा। ऐसे ही आप इसको भी एक्सेल शीट में बना सकते हो। और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना अगर पसंद आई होगी, और कमेंट करना जो चीज आपको नहीं पता जो चली होगी। Thank you guys.